नमस्कार मित्रों, गुरुकुल की इस व्याख्यान माला में आप सब लोगों का स्वागत है। मैं डॉक्टर पंकज कुमार मिश्र, Sanskrit विभाग सेंट स्टीफेंस कॉलेज, एक बार फिर से आप लोगों के सामने मृच्छकटिकम् चतुर्थ अंक लेकर के उपस्थित हूँ। मित्रों, कोई भी देश हो, काल हो, पात्र हो, अगर उनका समकालीन जगत देखना हो, अगर उनके चरित और चरित्र को देखना हो, किस परिवेश में, किस वातावरण में उनका परिवर्धन हुआ है, अगर उनको समझना हो तो उसके लिए हम साहित्य को एक आधार मान करके चलते हैं। इतिहास में इसे स्रोत कहा जाता है, सोर्सेज कहा जाता है, जिसके माध्यम से उस काल में हम झांकने की कोशिश करते हैं। मृच्छकटिकम् मानो उसी देश, काल और पात्र का विश्वकोश हो। भारतीय परिधि में वह विश्वकोश है। ऐसा सजीव चित्रण, ऐसी सुंदर व्यवस्था, ऐसा सुंदर विवरण अन्यत्र किसी साहित्य में प्रायशः उपलब्ध नहीं होता। कवियों के द्वारा ली गई स्वतंत्रता का अगर प्रमाण माने या जिसे हम मील का पत्थर कहते हैं, तो वह है मृच्छकटिकम्। किसी भी प्रकार के वाद, किसी भी प्रकार के भाव, किसी भी प्रकार की विचारधारा से न जुड़ा हुआ एक नाटक, जहाँ पर ना तो राजा का प्रभाव है, न ही प्रजा का कह सकते हैं कि उसमें आ, कोई विशेष आ, उसका अतिरंजना, उसकी अतिरंजना है, ऐसा हम नहीं पाते। हम लोग चतुर्थ अंक में चेटी के द्वारा वसंत सेना के महल के प्रकोष्ठों का विवरण देखते हैं, जिसने कि विदूषक को आमंत्रित किया है और विदूषक को एक एक कमरे को चेटी दिखाती जाती है। तदनुसार हम लोग छठे कमरे में प्रविष्ट हुए थे और उसमें जो उसका जो दृश्य है, उसमें जो जो कार्य, जो क्रिया, जो प्रक्रिया और जो प्रतिक्रिया चल रही है, हम उसको जानने की कोशिश कर रहे हैं। तदनुसार पूरे जो छठे रूम जो है उसका एक दृश्य, उसका परिदृश्य इस प्रकार है कि कहीं पर दिखाई दे रहे हैं कि घृष्यन्ते धीरम वैदुर्यानि छिद्यन्ते शंखाः। जो वैदूर्य है, जो मूँगे हैं, उनको धैर्यपूर्वक घसा जा रहा है, घिसा जा रहा है। और हमने ये कहा था कि यहाँ घिसने का मतलब उसको क्षीण बनाना नहीं है, उनको हीन बनाना नहीं है, बल्कि उसमें एक प्रकार की शाइनिंग जो है उसको उत्पन्न करना है। छिद्यन्ते शंखा, जो शंख होते हैं, सीपी, शुक्ति जिसे Sanskrit में कहते हैं, उनको काटा जा रहा है, अर्थात जो शोभा के लिए या सौंदर्य उत्पन्न करने के लिए उनको काट करके एक पर्टिकुलर शेप में, एक पर्टिकुलर साइज़ में बनाया जा रहा है। शानैर घृष्यन्ते प्रवालका। जो प्रवाल है, जिसे हम मूँगा कहते हैं, कोरल रीफ, शान नामक एक विशिष्ट पत्थर होता है, उनके ऊपर उसे घिसा जा रहा है, फिर वही है घिसा जाना, यानी उसमें शाइनिंग उत्पन्न करना। शोष्यन्ते आर्द्र कुंकुम प्रस्तराह। जो आर्द्र गीले कुमकुम हैं, ऐसे कुमकुम वाले पत्थर को सुखाया जा रहा है। इसका मतलब यह है कि उस पर पत्थर वे गीले पड़े होंगे कुमकुम के कारण या कुमकुम की रचना की होगी और उसको सुखाया जा रहा है। सार्यते कस्तूरी का। कस्तूरी ये सब सारे सुगंधि को उत्पन्न करने के लिए विशेष द्रव होते हैं, विशेष पदार्थ होते हैं और कस्तूरी तो हम आप जानते हैं कि जिसे हिरण से प्राप्त किया जाता है तो उनको भी अनुकूल बनाया जा रहा है। विशेषेण घृष्यते चंदन रस, सविशेष चंदन रस को पीसा जा रहा है, अर्थात चंदन को घिसा जा रहा है, वही चंदन जिसे कि हम अपने माथे पर टीका के रूप में प्रयोग में लाते हैं। संयोज्यन्ते गंध मुक्तय जो गंध आदि जो है, उनका संयोजन किया जा रहा है, विशिष्ट प्रकार के बंध हैं, गंध है। मित्रों, इसी प्रकार का वर्णन आपने पढ़ा होगा मृच्छकटिक मुद्रा राक्षसम में, जहाँ पर मुद्रा राक्षसम के प्रारंभ में सूत्रधार आते हैं और सूत्रधार अपने जब घर में प्रवेश करता है तो वो देखता है कि उनकी जो पत्नी है अपने अन्य सहयोगियों, महिलाओं के साथ घर में विविध प्रकार के व्यंजन आदि बना रहे हैं। तो वो बड़ा सुंदर है, बहुत ही सुंदर वो दृश्य है। और वही एक प्रकार का है, क्योंकि साहित्यकार क्या होते हैं कि अपने काव्य में जो जिस चीज़ का वर्णन और विवरण उत्पन्न करते हैं, उनका एक सजीव दृश्य चित्र हमारे सामने रखते हैं। दूसरे शब्दों में इनको पढ़ करके रंगमंच पर एक विशेष वातावरण का निर्माण किया जा सकता है।
अब ये उसके बाद आ रहा है, दीयते गणिका कामुकयोह सकर्पूरम तांबूलम। गणिका गणिका जो वेश्याएँ होती है और कामुकयोह, यहाँ पर देखिए, यद्यपि हम मृच्छकटिकम में वसंत सेना मात्र से गणिका का अवबोध करते हैं, यानी एकमात्र गणिका वसंत सेना को पाते हैं, नहीं, हमें ऐसा नहीं सोचना चाहिए, ना ही ऐसा समझना चाहिए। वसंत सेना तो प्रमुख चरित्र है जिनका कि चारुदत्त के साथ आगे आने वाले संबंध है, नायिका है, इसलिए वसंत सेना दिखती है। लेकिन वसंत सेना का जो विशाल महल है वो बेसिकली गणिकालय है, वेश्यालय है, जहाँ पर अन्य वेश्याएँ भी रहती हैं और जो उनसे मिलन के लिए जो समाज के लोग होते हैं वो आते जाते रहते हैं। नाटककार ने उसके लिए कामुक शब्द का प्रयोग किया है। गणिका अर्थात जो एक पर्टिकुलर वेश्या हुई और कामुक यानी जो उनसे मिलन के लिए आते हैं। अब इन दोनों का क्या है, मिलन से पूर्व एक वातावरण का निर्माण किया जाता है, एक खुशबू है, एक सुगंध है। तो सकर्पूरम तांबूलम, तांबूल को आम भाषा में हम लोग पान कहते हैं, लेकिन पान ही नहीं, हम इसको एक माउथ फ्रेशनर के रूप में कहते हैं, हम इसे मुख शुद्धि कहते हैं, चाहे वो इलायची हो, चाहे सुपारी हो, चाहे लौंग हो, या ऐसे जिस किसी भी विशेष प्रकार के पदार्थ होते हैं जो मुँह में भी खुशबू उत्पन्न करे, वह तांबूल होता है। लेकिन रूढ़ अर्थ आज के संदर्भ में पान हो गया है। लेकिन जब हम काव्य में जाएँगे तो इसका अर्थ केवल पान मात्र नहीं लेंगे, क्योंकि यही चीज हम जब प्राप्त करते हैं, दशपुर पट्टवाय श्रेणी का अभिलेख है कुमार गुप्त कालीन, उसमें भी यह बताया गया है कि स्त्रियाँ अपने मुख में सुगंधि के लिए खुशबू के रूप में तांबुल का प्रयोग करती हैं। अस्तु, तो यह गणिका कामुक जो गणिका भी है अपने मुख में मुख शुद्धि, और कामुक अर्थात उसका जो प्रेमी है जो उसके लिए काम भावना को प्राप्त करने के लिए आए हैं, उन्होंने भी मुख में शुद्धि के लिए, मुख शुद्धि के लिए कोई तत्व तांबुल के रूप में ग्रहण कर रखा है, उनको दिया जा रहा है, पड़ोसा जा रहा है। अब चूँकि एक प्रोफेशनल जॉब है तो इसलिए उस चीज को उपलब्ध कराने की व्यवस्था होगी। अवलोक्यते सकटाक्षम, अब कटाक्ष पूर्वक अवलोक्यते, देखा जा रहा है। अब कौन किसको कटाक्ष पूर्वक, कटाक्ष जिसको कि एक आम भाषा में, बोलचाल की भाषा में, अत्यंत ही जिसको सामान्य भाषा कहते हैं, उसमें जिसको कहते हैं तिरछी नजर से देखना, अर्थात जिसका कि पूरा का पूरा जो एक काम का प्रभाव हमारे हृदय पर उत्पन्न होता है कि परलिंगी के विभिन्न हाव भाव आँखों की दृष्टि से मन में भावनाएँ उत्पन्न होती हैं। तो हम यहाँ पर जो अवलोक्यते सकटाक्षम है, यानी किसके प्रति कटाक्ष पूर्वक देखा जा रहा है ये नहीं है, इसीलिए अपने से विशिष्ट अर्थ हम यहाँ लेंगे कि परस्पर, अर्थात ये जो गणिका और गणिका का जो प्रेमी है एक दूसरे को कटाक्ष से देख रहे हैं, आँखों की कोर से, किनारे से एक दूसरे को देख रहे हैं। और फिर है प्रवर्तते हासः, मित्रों, जैसा हमने हमेशा से कहा है, यद्यपि मैं साहित्य का वैसा विशिष्ट छात्र नहीं हूं जिन्होंने पूर्ण शास्त्रीय अध्ययन किया हो, लेकिन रस विमर्श में जो रस संयोजन की जब हम देखते हैं, रस के प्रयोग के मनोविज्ञान का जब हम उल्लेख करते हैं, तो एक आवश्यक रूप में कहते हैं कि श्रृंगार से पूर्व वीर रस नहीं होगा, श्रृंगार से पूर्व रौद्र या ये रस नहीं होगा, लेकिन श्रृंगार से पूर्व हास्य रस अवश्य होता है। अगर आप अभिज्ञान शाकुंतलम देखें तो दुष्यंत और शकुंतला के मध्य जो प्रणय की प्रवृद्धि है वो है ही केवल इस कारण से कि एक दूसरे को टीज करते हुए एक हास्य का वातावरण उत्पन्न किया गया है। अर्थात दुष्यंत जो भी है वहां बैठी हुई शकुंतला को अवान्तर रूप से कहीं अन्य बहाने छेड़ते रहते हैं, टीज करते रहते हैं, अर्थात हास का जो हास्य का माहौल उत्पन्न कर रहे हैं। यहां भी जो गणिका और कामुक के मध्य जो है प्रवर्तते हासः, हास परिहास चल रहा है। तो ये एक दृश्य है उस छठे कमरे का। और क्या है? पीयते च अनरत, अनारतम ससीतकारम मदिरा। मदिरा का पान किया जा रहा है। कैसे? ससीतकारम। अब शीतकार क्या है इसे भी समझ लीजिए। मित्रों, हम आप सभी घर में चाय पीते हैं और चाय पीते समय एक विशेष प्रकार की ध्वनि हम निकालते हैं, है ना, जैसे फूंक करके ऐसे ऐसे करके चाय पीते हैं, तो ये जो सू की आवाज आती है उसी को सशीतकारम शब्द उसके लिए प्रयोग में लाया गया है। अर्थात जो गणिका है और जो प्रेमी है वो मदिरा का पान कर रहे हैं और मदिरा पान करने के कारण करते क्षण उनके मुंह से आवाज निकलती है। इमे चेटाः इमाश्चेटिकाः इमे अपरे अवधीरित पुत्रदार वित्ताः मनुष्याः आसव करका पीत मदिरैः गणिका जनैः ये मुक्तास्ते पिबन्ति। अगर अर्थ की दृष्टि से देखें तो अत्यंत सरल और सहज है कि इमे अपरे यानी उसी छठे कमरे में कोई और कौन क्या है, कह रहे कि इमे चेटाह अर्थात चेट जो पुरुष अटेंडेंट होते हैं, और इमाह चेटिका अर्थात जो स्त्री अटेंडेंट होते हैं, दास दासी जिसे आम भाषा में हम प्राचीन काल में शब्द के रूप में प्रयोग करते हैं, या नौकर नौकरानी। तो ये लोग और अन्य जो हैं कुछ, वो कौन है? कह रहे अवधीरित पुत्रदार वित्ताह मनुष्याह, ऐसे मनुष्य जिसने अपने पुत्र, अपनी पत्नी और अपने धन की अवमानना कर दी है, अर्थात परित्याग कर दिया है, ऐसे मनुष्य आसव करक आपीत मदिरैः, आसव यानी वही शराब है, करक करक यानी जो प्याला है, चषक जिसे कहते हैं, तो उनसे जो पीए गए जो मदिरा हैं, ऐसे पीने वाली वेश्याओं के द्वारा जो उस प्याले में शराब छोड़ दिया गया है, उन शराब, उस शराब को ये लोग पी रहे हैं। सामान्य रूप से इसके अर्थ को हम इस तरह से पहले समझें कि चेट, चेटियां और कुछ ऐसे लोग जो लोग की अपने घर परिवार को छोड़ करके इसी जो गणिका महल है, गणिका भवन है, उस पे आकर रह रहे हैं। ये लोग गणिकाओं के द्वारा और गणिका के प्रेमियों के द्वारा प्याले में छोड़े गए अवशिष्ट जो मदिरा है, उन मदिरा को पी रहे हैं। अगेन एकदम प्रॉपर जो है, जिसको हम कह सकते हैं कि लाइव डिस्क्रिप्शन, एक सजीव चित्रण है। घर में किसी कोने में, उस कमरे में कोई पी रहा होगा, कोई ऐसे कर रहे होंगे, शराब के प्याले को उठा उठा के मुंह की ओर कर रहे होंगे। मैं यहां पर विशेष रूप से दो एक उस पक्ष पर ध्यान देना चाहूंगा जिनका कहीं ना कहीं समाज से सरोकार है, और वह है अवधीरित पुत्रदार वित्ताः मनुष्याः। अवधीरिताः या बल्कि अवधीरितानि पुत्रदार वित्तानि यैः ते मनुष्याः, अर्थात जिसने अपने पुत्र, अपनी पत्नी और अपने धन की अवमानना कर दी, धन का परित्याग कर दिया, ऐसे लोग। अब यहां पर विशेष रूप से समझना है कि अगर कोई मनुष्य अपने पुत्र, अपनी पत्नी और अपने धन का परित्याग करेगा तो वो यहां आकर के क्यों रहेगा, इस वेश्यालय में क्यों आकर के रहेगा? वो वानप्रस्थ में जाए, वो मंदिरों में जाए, अन्यत्र किसी ऐसी जगह पे जाए जहां पर कि उनके जीवन को शांति मिले। तो ये यहां क्यों करने आ रहे, क्या करने आ रहे हैं? एक पक्ष क्यों? क्योंकि जिस प्रकार इसकी दशा दिखाई जा रही है वो ये है कि गणिकाओं के द्वारा छोड़े गए शराब जो है उनको पी रहे हैं। यहां पर एक चीज और स्पष्ट है, मैं इसका अर्थ इस तरह से लेता हूं कि पुत्र ने जिसे छोड़ दिया, अर्थात अपने घर से निकाल दिया, स्त्री ने अपने घर से निकाल दिया, और जिनके पास धन अवशिष्ट नहीं रह गया, बचा नहीं रह गया, जीविकोपार्जन के कोई साधन बचे नहीं रह गए, और उनकी जिंदगी एक आम व्यक्ति की जिंदगी है, कोई धर्म और आध्यात्म से जुड़ी हुई जिंदगी नहीं है, ऐसे जो मनुष्य हैं वे यहां पर आकर के रह रहे हैं। अब जरा इस एक चीज और समझिए, इससे यह अर्थ निकालना सरल है कि पुराने जमाने में भी, अर्थात इस प्रकार ये पांचवी छठी शताब्दी में भी पुत्र अपने पिता को घर से निकाल देते होंगे।
और ये कोई ये नई व्याख्या मैं नहीं दे रहा हूँ, समाज में ऐसे और कतिपय उदाहरण देखे जा रहे हैं। अब वैदिक काल में जो ऋग्वेद का जो अक्ष सूक्त है, उसमें भी इस ओर इशारा किया गया है। यह नहीं इशारा किया गया है कि पुत्र ने पिता को घर से निकाल दिया, लेकिन घर से निकाला जाना किसी के दुर्व्यवहार के कारण, संग, असंगति के कारण, दुसंगति के कारण, शराब के कारण, जुए के कारण, जो लत के कारण समाज में उपेक्षा के भाव देखे जा रहे हैं, देखे गए हैं, दिखाए गए हैं। तो यहाँ पर भी हम यह अर्थ निकाल सकते हैं कि उस काल में भी पुत्र या पत्नी अपने पति या अपने पिता को घर से बाहर निकाल देते थे और चूँकि घर में नहीं रखते थे इसलिए वो धनहीन हो जाते थे। और जब व्यक्ति धनहीन होता है तो जीविका का कोई जो, जीविका का जो विकल्प है उस विकल्प का अन्वेषण करता है। तो या तो वो मंदिर में रहे या किसी धर्मशाला में जाकर के, धर्मशाला नहीं मंदिर में रहे जहाँ पर दानादि के द्वारा अपनी जीविका करे, और या नहीं तो यहाँ वेश्यालय पे आके रहे, क्योंकि वहाँ पर कई सारे और कार्य मिल जाते हैं, उपाय मिल जाते हैं जिनसे अपनी जीविका चल सकती है। तो दूसरे शब्दों में उपेक्षित ज़िंदगी को जीने वाले मनुष्यों के लिए वेश्यालय आश्रय स्थली भी था। ये मैं इसके माध्यम से आपके सामने स्पष्ट करना चाह रहा हूँ। और तब जाकर के यह अर्थ बनेगा कि ऐसे जो लोग हैं जिन्होंने वेश्यालय को अपनी आश्रय स्थली बना रखी है, ये मनुष्य जो अवशिष्ट भोज्य पदार्थ होते हैं, पेय पदार्थ होते हैं, खाय खाद्य पदार्थ होते हैं, उससे उनसे अपनी जीविका चला रहे हैं। इसलिए केवल यह अर्थ ग्रहण ये रंगमंचीय दृष्टि से सुंदर होगा कि आप मंच पे उनको दिखाएँगे कि शराब का जो वो कप है, ग्लास है, उसको ऐसे उठा करके पान करते हुए दिखाएँगे। लेकिन जब हम उसके समाज को समझने की कोशिश करेंगे तो वह चित्र हमारे यहाँ से दूर होकर के दशा मात्र केवल हमारे यहाँ स्थित रह जाती है। अस्तु, विदूषक पूछता है, चेटी से कहता है कि ठीक है भाई चेटी जी, मैंने यही छठा कमरा देख लिया, आदेशतु भवती, अब बताए मेरे लिए क्या सेवा है, आदेश करे। चेटी एज यूजुअल कहती है, एतु एतु आर्य इमं सप्तमं प्रकोष्ठम। अब ये सातवां प्रकोष्ठ है, प्रविशतु आर्य, हे आर्य आप इसमें प्रवेश करें। विदूषक प्रविश्य अवलोक्य च आश्चर्यम भोः इहापि सप्तमे प्रकोष्ठे। देखिए ये जो आश्चर्यम भोह वाला है, ये प्रवेश द्वार से ही यह एक्सप्रेशन कंटिन्यूड है, and that is continued with विदूषक। और आश्चर्य की स्थिति कब उत्पन्न होती है? जब कोई चीज हमारे सामने विलक्षण हो, जिसे हमने पहली बार देखा हो, या पहली बार ना भी देखा हो, दूसरी बार तीसरी बार देखा हो, इसके समान कहीं और देखा हो, तो उन देखा देखी में भी जो सर्वोत्तम है उसके लिए आश्चर्य का भाव उत्पन्न होता है।
यहाँ भी सप्तमे प्रकोष्ठे, अपि शब्द, अपि अव्यय, यहाँ पर भी, इस कमरे में भी, इस सातवें कमरे में भी, अर्थात इसे पूर्व तो था ही, इसमें भी वही हम पा रहे हैं जिसे देख करके हमें आश्चर्य का बोध हो रहा है। अब ये जो कमरा है, ये कमरा सविशेष पालतू पक्षियों का कमरा है। देखिए, यद्यपि एक सामाजिक क्रांति के कारण, सामाजिक अवबोध के कारण आज हम अपने यहाँ पशु पक्षियों को पालती, पालतू बना करके कम रख रहे हैं। यद्यपि आज भी समाज में लोग पालतू चीजों को अपने घर में रखते हैं, कुत्ते हो, बिल्ली हो, आदि हो, तोते हो, मैना हो, कई ऐसी चीजें हैं, तीतर हो, बटेर हो, सारस हो, मोर हो, इन सबको अपने यहाँ पालतू बना करके रखने की परंपरा रही है और यह परंपरा इस नाटक में सविशेष परिलक्षित होती है। देखिए क्या कह रहे हैं कि सुश्लिष्ट विहंग वाटी सुख निषन्ना निषन्नान्योन्य चुंबन पराणि सुख मनुभवंती पारावत मिथुनानि। पारावत कपोत को, अर्थात कबूतर को कहते हैं, जो पिजन जो हम आप देखते हैं उड़ते रहते हैं कबूतर। तो कबूतर मिथुनानि, मिथुन शब्द का अर्थ होता है जोड़े, यानी कबूतर के जोड़े सुखम अनुभवंती, सुख का अनुभव कर रहे हैं। कैसे? तो कहता है अन्योन्य चुंबन पराणी, एक दूसरे का चुंबन लेते हुए ये जो कबूतर है ये परस्पर सुख का अनुभव कर रहे हैं। अर्थात एक दूसरे का चुंबन, यानी उनका प्रेम व्यापार में लीन रहने वाले ये कबूतर जो है अपने प्रेम के सुख का अनुभव कर रहे हैं। उससे पहले कह रहा सुश्लिष्ट विहंग वाटी सुख सुख निषन्नानि, अच्छी तरह से जो बने हुए विहंग वाटी, जो पक्षियों के जो दरबे होते हैं, जो रखने की जगह होती है, उठने बैठने की जगह होती है, कपोत खाना जिसे कहते हैं, कबूतर खाना जो है, हम आप कबूतर के रहने के लिए एक नीड बनाते हैं, घोंसले बना लेते हैं घर में, जिसमें कबूतर उड़ करके आते हैं, अपने अपने जीवन जो है वहां बिताते हैं। तो वही है विहंग वाटी। तो उस विहंग वाटी में सुखपूर्वक बैठे हुए एक दूसरे को चुंबन लेने वाले ये कबूतर के जोड़े सुख का अनुभव कर रहे हैं। ये सातवें कमरे की बात आ रही है। दधिभक्त पूरितो दरो ब्राह्मण इव सूक्तम पठति पंजर शुकः। पंजर शुकः ले लीजिए, पंजर यानी पिंजरा, केज, और शुक यानी सुग्गा जिसे कि हम तोता कहते हैं।
तो पिंजड़े में जो बंद तोते हैं वो कहते हैं सूक्तम पठति। सूक्त मतलब वैदिक मंत्र यहाँ लेंगे, यानी वैदिक मंत्रों का उच्चारण कर रहे हैं। पठति का मतलब ये नहीं कि किताब के पृष्ठों को पढ़ रहे हैं, हम पठति का अर्थ ले लेंगे यहाँ पर वाचयति, बांच रहे हैं, बोल रहे हैं, ठीक है। लेकिन कैसे, जो अब जो यहाँ एकाध उपमा जो आगे आने वाले टेक्स्ट में है, उस उपमा को समझना ज्यादा महत्वपूर्ण है। कह रहे दधि भक्त पूरितो दरो ब्राह्मण इव। दधि यानी दही, भक्त यानी भात, पूरित यानी भरा हुआ, और उदर यानी पेट। यानी दही भात खाने के कारण भरे हुए पेट वाले ब्राह्मण जिस प्रकार वैदिक मंत्रों का उच्चारण करते हैं, उसी प्रकार ये पिंजरे में बंद सुग्गे जो हैं, तोते हैं, ये मंत्रों का उच्चारण कर रहे हैं। मैं उस उपमा का विश्लेषण कर दूँ। यहाँ पे दधि भक्त का मतलब, दधि भक्त पूरी तो दरह का मतलब हुआ ऐसे ब्राह्मण जिसकी बुभुक्षा शांत हो गई है, यानी पेट भर करके खा भोजन ग्रहण करने वाले ब्राह्मण जिस प्रकार ऊर्जा से, तेज से मंत्रों का उच्चारण करते हैं, उसी प्रकार ये ब्राह्मण जो है अपने मंत्रों का उच्चारण कर रहे हैं। इसका ये अर्थ है, देखिए आज भी हमारे यहाँ परंपरा में जो ऐसे पंडित जो पूजा पाठ आदि कराने आते हैं, उनको सविशेष सामान्यतया भोजन अगर पूर्व में करवा दिया जाता है तो अन्य जो रिचुअल्स हैं वो बड़े ही ऊर्जा से और आनंद से जिस प्रकार करते हैं, उसी प्रकार ये सुग्गे निश्चिंत होकर के मंत्र का पाठ कर रहे हैं। लेकिन अगर इन्हीं को भोजन नहीं करवाया जाता है तो टाइप ऑफ इरिटेशन होता है, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट वो शुरू कर देते हैं, एक नानुकुर वाला जो एक नेगेटिव भाव आ जाते हैं। तो ये परंपरा आज भी चली आ रही है। मुझे ये बड़ा सुंदर लगा, दधि भक्त पूरी तो दरह ब्राह्मण है इव, इसीलिए मैंने इसकी ये व्याख्या दी। इयम अपरा सम्मानना लब्ध प्रसरेव गृह दासी अधिकम कुरकुरायते। मदन सारिका। अब मदन सारिका ये शब्द बड़ा, सारिका का अर्थ होता है मेना, है ना। हम आप जो तोता मैना जिसे कहते हैं, मेना एक विशेष प्रकार की चिड़िया जो फुदकती रहती है, लेकिन मदन सारिका ये शब्द समझने वाली है काम। इससे ऐसा लगाया, इससे ऐसा हम कह सकते हैं, इस प्रकार की बात को निकाल सकते हैं कि प्रायः जो वेश्यालय हैं, ऐसी जगहों पर जो वेश्या और प्रेमी के मिलन के क्षण में उनमें प्रेम के भाव, काम के भाव उत्पन्न करने के लिए ये मेना आदि ट्रेंड किए जाते थे, जो अपने शब्दों से, अपने व्यवहार से, अपने आचरण से उनके मन में क्या है कि प्रेम के भाव उत्पन्न करते होंगे। इसीलिए ये शब्द मदन सारिका यहाँ पर दिया गया है। अब क्या है, कह रहा है इयम अपरा, ये देखो कोई और, ये और क्या, तो कह रहा है सम्मानना लब्ध प्रसरा इव गृहदासी, यानी सम्माननया, आलब्ध प्रसरा, आलब्ध प्रसरः यया सा आलब्ध प्रसरा, अर्थात सम्मान से आदर के कारण जिसने अपने प्रभाव को प्राप्त कर लिया है, ऐसे प्रभाव को प्राप्त कर लेने वाली गृहदासी की तरह, घर की नौकरानी की तरह। देखिए घर में नौकर, देखिए आज भी यही होता है, पूरी कोई अंतर नहीं है कि घर में जब दासियों को, मेड को आप पूरी तरह से एक लिबर्टी दे देते हैं, उनके ऊपर आपका विश्वास बढ़ जाता है, तो वो अपने भाव से, अपने बातचीत, अपने खूब बोलती रहती है, यानी हर विषय पर उनके कमेंट आप सुनते रहेंगे, ये नहीं ऐसे, ऐसे नहीं ऐसे। तो इसीलिए कहा कि घर में जिस नारी के प्रति आदर या सम्मान ज्यादा प्राप्त हो जाता है, उससे उस दासी का प्रभाव घर में ज्यादा बढ़ जाता है। तो जिस प्रकार वह गृह दासी अधिकम कुरकुरायते, कुरकुर करती रहती है, अर्थात कुछ से कुछ बोलती रहती है, उसी प्रकार काम भाव को उत्पन्न करने वाली ये जो मेना है, ये बड़बड़ा रही है। मित्रों देखिए, Sanskrit की एक विशेषता है कि कई सारे ऐसे शब्द होते हैं जो ध्वनि से क्रिया बना लेते हैं। अब ये कुरकुर करना, ये कुरकुर शब्द क्या है? किसी भी हार्ड चीज को दो, जब आप तोड़ते हैं, चिप्स आदि खाते हैं, तो उसे कुरकुर शब्द निकलता है। और यही कारण है एक विशेष खाद्य आजकल मार्केट में है जिसका नाम ही है कुरकुरे, अर्थात मुंह में जब हम दबाते हैं तो कुरकुर की आवाज आती है। अब रही बात कुरकुर की ध्वनि है तो इसलिए कुरकुरायते बना यहां पर। और अगर उसको हम भाव में उपयोग में लाते हैं तो उसका यह अर्थ है जो कि हमेशा कुछ ना कुछ बोलते रहे, बड़बड़ाते रहे, तो इसलिए कुरकुरायते यहां पर जो है नाम धातु के रूप में यह प्रयोग में आया है। अगला वाक्य कहता है कि अनेक फल रसास्वाद प्रहृष्ट कंठा कुंभदासी वकूजति परपुष्टा। अब कुंभदासी ये क्या होता है मित्रों? अन्यथा अलग अलग जगह पे इस कुंभदासी को कहा गया, हाँ, कुंभदासी के लिए कुट्टिनी शब्द का प्रयोग है। अब हम देखते हैं कि ये कुट्टिनी शब्द है या क्या है, लेकिन जिस प्रकार अनेक फलों के रसास्वादन से एकदम प्रहृष्ट मोटे कंठों वाली जो कुंभदासी है, उस कुंभदासी की तरह कूजती, गुंजन कर रहे हैं, गूंज रहे हैं, कूज रही है कौन? परपुष्टा कोयल, परपुष्टा है ना, दूसरों से परिपोषित। हम लोग जानते हैं महाकवि कालिदास ने भी अभिज्ञान शाकुंतलम के पांचवें अंक में परभृत शब्द का प्रयोग किया है। तो वही परभृत जो है यानी दूसरे के द्वारा जिसका भरण पोषण किया जाता है, यहां पर भी परपुष्टा शब्द है। मित्रों हम इस व्याख्या को, इस प्रसंग को आगे कंटिन्यू करेंगे। अभी आप लोगों ने ध्यानपूर्वक सुना, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।